क्या बात है, क्या बात है,
Kya Baat Hai Kavi Ji
क्या बात है, क्या बात है,
Kya Baat Hai Kavi Ji Kya Baat Hai Kavi Ji Kya Baat Hai Kavi Ji.
जय जिनेंद्र बंधुओं, मैं कवि डॉक्टर राहुल जैन आपका स्वागत करता हूं आपके अपने कार्यक्रम में जिसका नाम है Kya Baat Hai Kavi Ji, Kya Baat Hai Kavi Ji. दोस्तों, इस दुनिया में जब औषधि काम नहीं आती तब सिर्फ एक चीज है, हमारा आत्मबल, जो हमें कठिन से कठिन परिस्थिति में भी बाहर निकाल देता है। दोस्तों, कोरोना की इस दूसरी लहर ने हमें बहुत दुख दिया है, हमारे बहुत से अपने हमसे छीन लिए गए हैं, पर हमें यह भी पता है कि यह समय भी एक दिन चला जाएगा। बस जरूरत है तो निराशा के इस मरुस्थल में आशा के कुछ पौधे लगाने की। यदि हम ये पौधे यूं ही लगाते रहेंगे तो एक दिन हरियाली जरूर आएगी। और इसी कड़ी में हम लेकर आए हैं आशा के कुछ पौधे जो अपनी कविताओं की ऑक्सीजन से आपके आत्मबल को नया जीवन देंगे। तो आइए मुलाकात कराते हैं हमारे अपने मेहमानों से। हमारे बीच में भोपाल से चलकर एक ऐसे महान शायर आए हुए हैं जिन्होंने हिंदी और उर्दू का डंका पूरी दुनिया में बजाया है और उनका नाम होता है श्री मंजर भोपाली जी। अपनी हास्य की बंदूक से दनादन हास्य की गोलियां चलाने वाले एक अद्भुत हास्य कवि हमारे बीच में और उनका नाम होता है दीपक दनादन। और इसके साथ ही जर्मनी की कैपिटल बर्लिन से हमारे बीच में एक अंतरराष्ट्रीय कवित्री आई हुई है और उनका नाम होता है डॉक्टर योजना शाह जैन। दोस्तों, आज के समय में सबसे कठिन कार्य है उदास चेहरे पर हंसी लाना, मुस्कान लाना, पर यह काम बखूबी करते हैं दीपक दनादन जी। तो आइए शुरुआत करते हैं दीपक दनादन जी से। दोस्तों, आज के समय में चारों ओर निराशा है, हताशा है, उदासी है, तब आपको हंसाने की जिम्मेदारी उठाई है इन्होंने। तो आइए उन्हें बुलाता हूं अपनी चार मोटिवेशनल पंक्तियों से कि है नहीं आसान निकलना तल रहित इस कूप से, पर फकीरों को कहां डर मंत्रियों से भूप से, और अंत अंत हर पर्याय का होना अगर है सत्य तो ओस की मैं बूंद होकर भी लड़ूंगा धूप से, ओस की मैं बूंद होकर भी लड़ूंगा धूप से। तो आइए दोस्तों, उदासी की धूप से लड़ने वाली ओस की बूंद बनकर जो आए हैं उन्हें बुलाने जा रहा हूं। तो आइए आपकी जोरदार तालियों के बीच में आमंत्रित करता हूं दीपक दनादन जी को।
नमस्कार मित्रों, मैं दीपक शुक्ला सबसे पहले पारस चैनल और राहुल जैन जी को बहुत बहुत बधाई देता हूं इस काम के लिए कि वे एक नए कवियों को लेके और वरिष्ठ कवियों को लेके इस काव्य का अनुष्ठान कर रहे हैं। बड़े बधाई के पात्र हैं वे। लोग मुझे दीपक दनादन कहते हैं, लेकिन मैं भगवान mahaveer स्वामी के चरणों में वंदन करता हूं और चार पंक्तियां निवेदन करना चाहता हूं। कि कड़ी तपस्या करके जिसने आत्मज्ञान को पाया है, कड़ी तपस्या करके जिसने आत्मज्ञान को पाया है और स्वयं पर संयम रखने का विधान अपनाया है, जिसने कपट भरे इस युग में मानव का उद्धार किया, बिना युद्ध के जीत स्वयं को mahaveer कहलाया।
स्वागत है भाई साहब। आहा, आय हाय आय हाय, वाह,
लोग दनादन कहते हैं साहब मुझे, हास्य व्यंग का कवि हूं, बिना दनादन के काम ही नहीं चलता। लोग दनादन क्यों कहते हैं? सुनिएगा और आनंद लीजिएगा, हास्य का कवि हूं, आनंद का कवि हूं।
स्वागत है भाई।
ए, बिन बुद्धि धरती पे आए और धरा के बोझ कहाए, गेंडे जैसा होता जाए काया का विस्तार दनादन। बिन बुद्धि धरती पे आए और धरा के बोझ कहाए, गेंडे जैसा होता जाए काया का विस्तार दनादन। शिक्षा की नहीं बिल्कुल इच्छा, फिर भी बारंबार परीक्षा देते थे और जीरो नंबर पाते थे हर बार दनादन। तो कक्षा में टीचर जी सूते, घर में पापा मारे जूते। कक्षा में टीचर जी सूते, घर में पापा मारे जूते, बड़े निठल्ले सांड हो गए खाते खाते मार दनादन। कक्षा में टीचर जी सूते, घर में पापा मारे जूते, बड़े निठल्ले सांड हो गए खाते खाते मार दनादन। एक दिन एक कबाड़ी आया, डैडी ने हमको तुलवाया, फोकट में भी ना ले पाया, ऐसे हम मंगार दनादन।
वाह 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 वाह,
तो बिजनेस भी बर्बाद कर दिया, आती जाती कन्याओं की छोटी छोटी मुस्कानों पर देते रहे उधार दनादन।
आय हाय
अरे बिजनेस भी बर्बाद कर दिया, आती जाती कन्याओं की छोटी छोटी मुस्कानों पर देते रहे उधार दनादन। वंचित रहे प्रेमिकाओं से, बॉयफ्रेंड की भूमिकाओं से, हर कन्या ने हमें देखा भैया का किरदार दनादन।
आय हाय,
मेरे मामा कहते हैं कि सुबह सुबह जल्दी उठ के सड़क पे दौड़ लगाया करो, स्वास्थ्य बढ़िया रहता है।
हाँ जी,
भगवान कसम एक दिन उठ गया सुबह चार बजे, फिर क्या हुआ? सुबह सुबह कसरत को जागे, सूनी सड़क और हम भागे, देख अकेला हमको पीछे पड़ गए कुत्ते चार दनादन। ओलंपिक का दौड़ विजेता भी ना लगता अपने आगे, बिना पदक के रेस जीत गए, ऐसी थी रफ्तार दनादन।
वाह जी वाह,
हम्म, बम चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम बम। परमाणु की जगह प्यार का अगर बनाते बम, परमाणु की जगह प्यार का अगर बनाते बम, खून बहाते नहीं सभी को गले लगाते हम।
आहा,
बम चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम बम। क्या होता अगर परमाणु की जगह प्यार मोहब्बत का बम बनता? आतंकी का मतलब होता अगर सेंटा क्लॉज यहाँ, बम चिक बम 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 चिक बम बम। आतंकी का मतलब होता अगर सेंटा क्लॉज यहाँ, फिर तो स्वयं बुलाते बच्चे यारों उनको रोज यहाँ। आतंकी का मतलब होता अगर सेंटा क्लॉज यहाँ, फिर तो स्वयं बुलाते बच्चे यारों उनको रोज यहाँ। सरहद पर पहरे ना होते पिकनिक होती शान से, सरहद पर पहरे ना होते पिकनिक होती शान से, मम्मी को मिलने आ जाते मामू पाकिस्तान से।
आय
और चाइना की मौसी को जीभ चिढ़ाते हम। बम चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम बम। हमारे यहाँ कहते हैं कि अगर घर की छत पे या दरवाजे पे कौआ बैठता तो मेहमान आने वाला होता साहब। नजर से बचने के लिए काला टीका लगाया जाता है और अफ्रीका में भी काले लोग पाए जाते हैं। इन बातों को याद रखना और मेरी ये पंक्तियां सुनना। सरहद पर जब कौआ कोई कांव कांव करके जाता, सीमा पर जब कौआ कोई कांव कांव करके जाता, रूस कोरिया की शादी का कार्ड हमें देने आता, रूस कोरिया की शादी का कार्ड हमें देने आता। अमेरिकन गोरी जब प्यार से हमें पुकारा करती जी, अमेरिकन गोरी जब प्यार से हमें पुकारा करती जी, फिर अपनी अफ्रीकन चाची नजर उतारा करती जी। बांग्लादेशी चाचा जी भी ये गाते हरदम, क्या बम चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम बम।
क्या बम गिराया।
जब भूटानी बहन बनाती अपने हाथों से डोसा, जब भूटानी बहन बनाती अपने हाथों से डोसा, खाते जापानी फूफा जी और इजराइल के मौसा, खाते जापानी फूफा जी और इजराइल के मौसा, मस्ती करते कजिन हमारे जर्मन इटली ईरानी, मस्ती करते कजिन हमारे जर्मन इटली ईरानी, लाड़ दिखाकर उन्हें डांटती अपनी लंदन की नानी। तभी फ्रांस के नाना कहते ओ my son come come, बम चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम बम। जब बेटी बड़ी हो जाती है तो माता पिता में बहस होती है। क्या बहस होती है, सुनना और आनंद लेना।
स्वागत है भाई।
न्यूजीलैंड की ताई ताऊ ऑस्ट्रेलिया से कहती, न्यूजीलैंड की ताई ताऊ ऑस्ट्रेलिया से कहती, शादी लायक हुई सीरिया तुम्हें नहीं क्यों सुध रहती, शादी लायक हुई सीरिया तुम्हें नहीं क्यों सुध रहती। ए जी वो इराक आए हैं टर्की का रिश्ता लेकर, ए जी वो इराक आए हैं टर्की का रिश्ता लेकर, बात करो पक्की दहेज में कुएं तेल के ले देकर। तो जिम्बाब्वे के संग भागी तो क्या कर लेंगे हम, बम चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम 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 चिक बम बम।
बहुत बढ़िया वाह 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 वाह
और अंतिम पंक्तियां इस गीत की, गीत लंबा है लेकिन अंतिम पंक्तियां सुनिएगा और आनंद लीजिएगा। <clears throat> मॉरीशस नेपाल और फिजी तीनों ही चिल्लाते हैं, मॉरीशस नेपाल और फिजी तीनों ही चिल्लाते हैं, भैया दुबई बड़े गंदे हैं हमको नहीं खिलाते हैं, भैया दुबई बड़े गंदे हैं हमको नहीं खिलाते हैं। ऐसा यदि माहौल हो गया सारी दुनिया देश में, ऐसा यदि माहौल हो गया सारी दुनिया देश में, युद्ध नाम की चीज नहीं होगी अपने परिवेश में।
वाह वाह वाह,
मस्ती भरा सुहाना होगा ये सारा आलम। बम चिक बम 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 चिक बम बम। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत सुंदर भाई। दोस्तों ये थे दीपक दनादन जी, जिन्होंने वसुधैव कुटुंबकम का असली मतलब आपको बताया और अपने रिश्तेदार पूरी दुनिया में फैला दीजिए, पर इनकी कविताओं को सीरियसली मत लीजिए, क्योंकि विदेश तो छोड़िए, हमें अपने घर से भी बाहर नहीं निकलना है। बस टीवी पर इनके मजे लेते रहिए और आपको भी इनकी कविताओं में मजा आया है तो कह दीजिए क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी। तो जी दीपक दनादन जी तो सिर्फ अपनी कविताओं में ही विदेशों तक पहुंचे थे, पर आज हमारे एपिसोड में सच्ची में विदेशों से कवि आए हुए हैं हमारे बीच में। जर्मनी की राजधानी बर्लिन से आपके दिलों की राजधानी तक पहुंचने के लिए आई हैं डॉक्टर योजना शाह जैन। वह अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत का प्रतिनिधित्व करती हैं और दुनिया भर के साहित्यकारों को एक मंच पर लाने का कार्य भी कर रही हैं। तो आइए आपकी जोरदार तालियों के बीच में आमंत्रित करने जा रहा हूं डॉक्टर योजना शाह जैन जी को।
नमस्कार, मैं डॉक्टर योजना शाह जैन बर्लिन जर्मनी से आज आप सबके साथ जुड़ी हूँ। paras TV और डॉक्टर राहुल जैन का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे इस कार्यक्रम से जोड़ने के लिए। तो भगवान mahaveer और सभी के इष्ट देवों को नमन करते हुए आज एक प्यार का, इकरार का, तकरार का एक खट्टा मीठा गाना, एक तराना आप सबके लिए लेकर आई हूँ, तो प्यार से सुनिएगा।
स्वागत है, स्वागत है जी।
तेरे मेरे बीच में, कि तेरे मेरे बीच में परछाइयां अच्छी नहीं लगती। परछाइयां यहाँ पे द्योतक है दूरियों का, कि तेरे मेरे बीच में परछाइयां अच्छी नहीं लगती। छोटी हो या जी हाँ, छोटी हो या बड़ी हो, लड़ाइयां अच्छी नहीं लगती। कि तेरे मेरे बीच में परछाइयां अच्छी नहीं लगती। छोटी हो या बड़ी हो लड़ाइयां अच्छी नहीं लगती।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
तेरे चेहरे की रंगत जहाँ, मेरी दुनिया बसती वहाँ, लाखों के भीड़ में भी सुन ले सुन ले तेरे बिन है तन्हाइयाँ।
वाह वाह।
तेरे हाथों में हाथ ना हो, तेरे तेरे हाथों में हाथ ना हो, आँखों आँखों में बात ना हो, तेरे हाथों में हाथ ना हो, आँखों आँखों में बात ना हो, तो मुझे किसी, तो मुझे किसी बात की अच्छाइयाँ अच्छी नहीं लगती।
वाह जी वाह वाह।
और फेसबुक पे लाखों बधाइयाँ अच्छी नहीं लगती कि तेरे मेरे बीच में परछाइयाँ अच्छी नहीं लगती।
बहुत सुंदर जी, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
पर जहाँ प्यार है वहाँ तकरार है, तो एक ऐसी ही छोटी मोटी नोकझोंक का इन पंक्तियों के माध्यम से चित्रण देखिए कि माथे पे शिकन डाले, हम्म, हम्म, सीने में जलन पाले, खड़े मगरूर से हैं जो बनते हैं टशन वाले, पर खोल कर कान, हम्म, खोल कर कान ले लो ज्ञान, खोल कर कान ले लो ज्ञान, छोड़ गुरूर बात लो जान।
स्वागत।
वो बात क्या है?
वाह,
वो बात ये है कि कि ढलती, कि ढलती उम्र में रुसवाइयाँ अच्छी नहीं लगती, फिर चाहे लाख दो सफाइयाँ अच्छी नहीं लगती, कि तेरे मेरे बीच में परछाइयाँ अच्छी नहीं लगती।
बहुत सुंदर जी, बहुत सुंदर, बहुत
और अगला बंद बहुत ही खूबसूरत बन पड़ा है, तो गौर फरमाइएगा कि मौसम सुहाना था पर तुमको जाना था, काम तो बस बहाना था, हमसे पीछा छुड़ाना था, कि दुनिया घूम कर आए, जी हाँ, कि दुनिया घूम कर आए, थके मांदे सारे साए, कि दुनिया घूम कर आए, थके मांदे सारे साए, सर्द रातों को की तौबा मुँह से निकला उफाए।
स्वागत है, स्वागत। वाह वाह वाह। वाह जी वाह वाह वाह।
कई लोग इस बात से रिलेट कर पाएँगे कि तुझ बिन, कि तुझ बिन तेरे नाम की जम्हाइयाँ
हाँ जी।
अच्छी नहीं लगती, और तुझ बिन सर्दी में रजाइयाँ अच्छी नहीं लगती, कि तेरे मेरे बीच में परछाइयाँ अच्छी नहीं लगती।
वाह वाह,
छोटी हो या छोटी हो या बड़ी हो, लड़ाइयाँ अच्छी नहीं लगती।
बहुत सुंदर जी, बहुत सुंदर, बहुत
और आखिरी बंद जालिम दुनिया के नाम, कि दुनिया तो जालिम है, ताने लाखों मारेगी, देवर भौजी ननदे ताकेंगी झाकेंगी, पर कर लो कितने भी जतन, हम्म, कर लो कर लो कितने भी जतन, टोने टोट के हवन, कर लो कितने भी जतन, टोने टोट के हवन, ये प्यार के पेड़ है हुलारे मारेगी, कह दो जाकर ये सबसे, सासू से और ननद से, कह दो जाकर ये सबसे, सासू से और ननद से। क्या कह दो कि मियाँ को <laughs> कि मियाँ को पीठ पीछे की पढ़ाइयाँ अच्छी नहीं लगती, और मुझको सासू की बुराइयाँ अच्छी नहीं लगती, कि तेरे मेरे बीच में परछाइयाँ अच्छी नहीं लगती, मुझको सागर की गहराइयाँ अच्छी नहीं लगती, और मीर और गालिब की रुबाइयाँ अच्छी नहीं लगती, अच्छी नहीं लगती, अच्छी नहीं लगती।
बहुत सुंदर जी, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर जी, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
पर मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये गाना ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो प्यार से रहिए, लड़िए मत, और जब भी लड़ाई हो तो ये गाना अपने साथी को सुना दीजिए। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार, शुक्रिया।
तेरे मेरे बीच में परछाइयाँ अच्छी नहीं लगती, पर गीत जब इतना अच्छा हो, गाना जब इतना अच्छा लगता हो, तब बधाइयाँ अच्छी लगती हैं। और हम देते हैं बधाइयाँ डॉक्टर योजना शाह जैन जी को और कहते हैं Kya Baat Hai Kavi Ji, Kya Baat Hai Kavi Ji. दोस्तों, अब मैं जिस महान शायर को बुलाने जा रहा हूँ, उन्होंने अपनी आवाज और अपनी शायरी की खुशबू से पूरी दुनिया को दीवाना बना रखा है। वो आज के समय के देश के सबसे नामचीन शायरों में से एक हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूँ मंजर भोपाली साहब की, जिन्होंने अपनी शायरी से न सिर्फ भोपाल, न सिर्फ मध्य प्रदेश, बल्कि पूरे हिंदुस्तान का सीना गर्व से ऊँचा किया है। तो आइए दोस्तों, उस महान शायर, को उन्हीं की चार पंक्तियों से आमंत्रित करता हूं और देखिएगा इन चार पंक्तियों में वह आज के सिस्टम और आज की व्यवस्था पर कैसी चोट कर रहे हैं। जो चाहे कीजिए कोई सजा तो है ही नहीं, जमाना सोच रहा है खुदा तो है ही नहीं। कि जो चाहे कीजिए कोई सजा तो है ही नहीं, जमाना सोच रहा है खुदा तो है ही नहीं। और दिखा रहे हो नई मंजिलों के ख्वाब हमें, दिखा रहे हो नई मंजिलों के ख्वाब हमें, तुम्हारे पास कोई रास्ता तो है ही नहीं, तुम्हारे पास कोई रास्ता तो है ही नहीं। और इन्हीं जबरदस्त चार पंक्तियों के साथ और मैं आपकी जोरदार तालियों के बीच में आमंत्रित करने जा रहा हूं मंजर भोपाली साहब को।
एक गज़ल के तीन चार शेर पेश करके फिर मैं एक गीत पेश करूंगा। मुलाहिज़ा फरमाइए गज़ल का मतला। बेअमल को दुनिया में राहतें नहीं मिलती, बेअमल को दुनिया में, बेअमल को दुनिया में राहतें नहीं मिलती, दोस्तों दुआओं से जन्नतें नहीं मिलती, दोस्तों दुआओं से।
वाह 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 जी वाह, क्या बात है सर,
और शेर है, अपने बल पे लड़ती है अपनी जंग हर पीढ़ी, अपने बल पे लड़ती है अपनी जंग हर पीढ़ी, नाम से बुजुर्गों के अजमतें नहीं मिलती, नाम से बुजुर्गों के इस नए जमाने के आदमी अधूरे हैं, इस नए जमाने के आदमी अधूरे हैं, सूरतें तो मिलती हैं सीरतें नहीं मिलती, सूरतें तो मिलती हैं।
वाह क्या बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वाह वाह, आहा आहा,
आजकल वही अफसर कोसते हैं किस्मत को, आजकल वही अफसर कोसते हैं किस्मत को जिनके ऊँचे ओहदों पर, जिनको ऊँचे ओहदों पर रिश्वतें नहीं मिलती, जिनको ऊँचे ओहदों पर शोहरतों पे इतरा कर खुद को जो खुदा समझे, शोहरतों पे इतरा कर खुद को जो खुदा समझे, मंजर ऐसे लोगों की तुरबतें नहीं मिलती।
अरे वाह जी वाह वाह, क्या बात है सर, वाह वाह।
मैं एक गीत पेश कर रहा हूँ, गंगा को प्रतीक बनाकर मैंने एक गीत कहा है। मेरा मानना यह है कि कोई भी दरिया हो, कोई भी नदी हो, वो हर इंसान के, की हो, के लिए होती है। गंगा हमारे देश की नहीं, सिर्फ हमारी पूरी कौम की, हिंदुस्तान में रहने वाले हर इंसान के लिए अजमत है। हमारी अजमत, हमारी शान, जो जिस पे हम गर्व करते हैं, वो सिर्फ गंगा है। मैंने गंगा के ऊपर एक गीत कहा है जो मैं paras TV के लिए ख़ास तौर से पेश कर रहा हूँ। समाप्त करेंगे।
स्वागत है सर, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है।
तुम भी पियो तुम भी पियो हम भी पिए रब की मेहरबानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में।
आहा, वाह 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 वाह, गंगा का
तुमने भी संवारी है, हमने भी संवारी है, ये ज़मीं तुम्हारी है, ये ज़मीं हमारी है, होलियों के रंगों सी, सुबह की अजानों सी, मंदिरों के फूलों सी, सुबह की अजानों सी, होलियों के रंगों सी, ईद की सेवइयों सी, मंदिरों के फूलों सी, सुबह की अजानों सी। इस ज़मीं पे लिखना है प्यार की कहानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में।
वाह वाह सर, वाह वाह वाह,
गीत का ये छंद देखिए।
बहुत
धर्म जो तुम्हारा है, धर्म जो हमारा है, धर्म सबका प्यारा है, बस भरम ने मारा है।
आए हाय,
धर्म पर झगड़ते हैं, धर्म पर जो लड़ते हैं, अपनी इस बुराई से, अपनी इस लड़ाई से। शर्म से न हो जाए धर्म पानी पानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में। बन का ये गीत का ये बन भी देखें।
स्वागत है सर, स्वागत।
काश्मीर वाले हों, दिल्ली के जियाले हों, यूपी के हो मत वाले या बिहार के पाले, गीत गाते गुजराती बन के सब रहे साथी, कोई धर्म वाले हो गोरे हो या काले हो, जात हम सभी की है हिंदुस्तानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में।
आए हाय, वाह। वाह जी वाह, गंगा का आह,
गीत का अंतिम छंद है, एक शब्द आएगा इसमें आफताब। आफताब माने सूरज और महताब, महाताब माने चांद के होते हैं। समाप्त फरमाइए। आफताब किसका है, माहताब किसका है, माहताब सबका है, आफताब सबका है। ये हवाएं किसकी हैं, ये घटाएं किसकी हैं, ये घटाएं सबकी हैं, ये हवाएं सबकी हैं। किस तरह से बांटेंगे रब की मेहरबानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, प्यार के कटोरे में।
बहुत सुंदर सर, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह। प्यार के कटोरे में गंगा का पानी, एक अद्भुत शायर का अद्भुत गीत। दोस्तों, और क्या कहें, बस इतना कह सकते हैं कि क्या बात है कवि जी, क्या बात है कवि जी। दोस्तों, इस महामारी ने हमें इतना तो सिखा दिया कि हमारे जीवन में एक समय एक ऐसा जरूर आता है जब इस पैसे और रुतबे की कोई कीमत नहीं होती। जब कोई चीज हमारे साथ जाती है तो वह होते हैं हमारे कर्म। कभी मैंने चार पंक्तियां कही थी कि कर्म किए जो उनकी गठरी तौल के गया, माटी तन संसार सिंधु में घोल के गया, कि कर्म किए जो उनकी गठरी तौल के गया, माटी तन संसार सिंधु में घोल के गया। और अरे हम क्या हैं जब आधी दुनिया जीतने वाला, अरे सिकंदर दोनों मुट्ठी खोल के गया, अरे सिकंदर दोनों मुट्ठी खोल के गया। तो दोस्तों, आज समय है देश को और समाज को हम लोगों की, हमारी सहायता की। और मुझे गर्व होता है हमारे जैन कवि संगम और मातृभाषा उन्नयन संस्थान के साथियों पर, जो कि इस महामारी के काल में महामारी से पीड़ित लोगों की सहायता कर रहे हैं। तो इसी तरह अपने आसपास के लोगों की सहायता करते रहिए। सभी कोरोना वॉरियर्स को मेरा सत सत नमन, सत सत सलाम। और दोस्तों, अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी इसी जगह इसी समय। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।
Kya Baat Hai Kavi Ji.